कोई इंसान आपको कितना ज़्यादा manipulate कर रहा है, आपकी सेल्फ डाउट कराने में आपको बार बार लगातार आपको टॉर्चर कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ फिजिकल टॉर्चर ही टॉर्चर नहीं होता है, बल्कि मेंटली टॉर्चर भी करना एक बहुत बड़ा टॉर्चर होता है। कई बार क्या होता है कि आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा, आपके आस पड़ोस कुछ ऐसे रिश्तेदार और कुछ ऐसे रिश्तेदार, कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जिनसे हम अलग भी नहीं हो सकते हैं। वो रिश्ते हमें बार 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 manipulate करते हैं कि तुम्हारी ही गलती है, ऐसा तुम नहीं किया है। वो कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसे पर्सन होते हैं जो हमें बार बार लगातार कंट्रोल करते हैं। ये जो कंट्रोलिंग नेचर उनका होता है वो हम उसके ट्रैप में इतना ज़्यादा फंस जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता है कि वो इंसान हमें इतना ज़्यादा manipulate कर रहा है। कई बार आपकी कुछ गलती नहीं होती है, ठीक है, वो आपसे ज़्यादा जानते होंगे, बहुत अच्छी बात है कि वो जानते हैं, लेकिन बार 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 आपको हर किसी के सामने या कई बार अकेले में भी वो आपको, तुम्हें तो कुछ नहीं आता है, तुम इतना जानती ही नहीं हो, तुमको नहीं समझ में आता, तुम ये गलत फैसले ले सकती हो। यानी कि बार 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 अगर आपके ऊपर सेल्फ डाउट किया जाता है, आपको इस तरह का बनाया जाता है कि आप खुद ही सेल्फ डाउट करो, और इनका जो एक कह सकते हैं ना कि एक बहुत ही फैंसी सा एक इन्वायरमेंट होता है जहां पर आपको ये समझ में नहीं आएगा कि वो बंदा इतना अच्छा आपके लिए शो करता है, क्योंकि धीरे धीरे वो आपकी वीकनेस जानता है। अगर वो वीकनेस आपकी जानता है और आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है, आप ये देखिएगा कि सडन वो अपना हाथ खींचेंगे, आपको बिल्कुल डर पे अकेले भी छोड़ के जा सकते हैं। तो अपने मन में जो आपके सेल्फ डाउट आता है कि शायद मैं ही बुरी हूँ, शायद मेरे अंदर ही कुछ कमी है, या कई बार कुछ ऐसे पर्सन भी होते हैं जो कि जानबूझकर कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि बिगाड़ते हैं और दूसरों के सामने आप शर्मिंदा हो जाते हैं, चाहे वो वर्क प्लेस पे हो सकता है या घर पे भी हो सकता है। कई बार दूसरों के सामने शर्मिंदा होने वाला भी काम यही सारे लोग करते हैं। तो ऐसे केस में आपको सेल्फ डाउट कभी भी नहीं रखना है, चाहे वो कोई सा भी पर्सन क्यों ना हो। आपने जन्म अकेले लिया है, आपको मृत्यु भी अकेले ही आने वाली है। ये जो हमारे साथ में जो रिश्ते होते हैं, पति पत्नी के रिश्ते, भाई बहन के रिश्ते, बॉस, जितने भी अलग तरह तरह के लोग होते हैं, जितने भी रिश्तेदार होते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपके साथ चलते हैं। लेकिन आपको कुछ लोग आपको ये भी लगेगा कि ये ऐसी बातें बोल रही है, पति के साथ तो हंड्रेड परसेंट वफादार होना चाहिए, पत्नी के साथ भी होना चाहिए, लेकिन जो पर्सन आपको बार बार manipulate कर रहा है, आपको पता ही नहीं चलता है जब तक आपको पता चल जाता है आपके कितने ही साल रोने धोने में, सेल्फ डाउट करने में, इवन आपको डिप्रेशन में भी कई साल बीत जाते हैं। बार बार लगातार आप इतने बैक, जब आपको पता चलता है, ये सारी सच्चाई पता चलती है, आप वहां से खुद से स्टार्ट वहां से लेने में कई बार आप हिचकिचाते हैं। आपको इतनी इतनी आदत उनकी पड़ी होती है, आपको लगता है कि नहीं जो वो बंदा कर रहा है वो बिल्कुल सही है, अंधविश्वास करते हैं और वैसे लोग आपका सपोर्ट खींचते हैं। जिन जिन लोगों को उनको लगता है कि नहीं ये इसका साथ दे सकते हैं, वो उनके खिलाफ भी, मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपके खिलाफ उनको भड़काना है या इस तरह का क्रिएट करना है सीन, जिसके वजह से कई बार क्या होता है कि आप ही गलत साबित नजर आते हैं। लेकिन अपने बात पे, अपनी वाणी के ऊपर आपको सेल्फ कंट्रोल ज़रूर होना चाहिए। आपको कोई भी ऐसा एक्शन या कोई भी ऐसा रिएक्शन नहीं देना है। वो चाहेंगे कि आपको ये सेल्फ, जैसे कि आप साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे हो, वो साइलेंट ट्रीटमेंट में भी बहुत ज़्यादा ड्रामा क्रिएट कर देंगे, तुम्हारी तो आदत ऐसी है, तुम ऐसी हो, तुम वैसी हो, इतना ज़्यादा प्यार जैसा फील कराएंगे, लेकिन एक्चुअल उनके मन में किसी तरह का पॉजिटिव प्यार नहीं होता है। एक कंट्रोलिंग नेचर होता है, चाहे वो पति पत्नी के बीच में हो, बहुत सारे ऐसे रिश्ते होते हैं जो कि बस नाम के लिए चलते आ रहे हैं। तो ये जो कंट्रोलिंग नेचर होता है, आपको ये जब तक समझ में आएगा तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। लेकिन अगर आपके आसपास के लोग हैं जो बहुत ही ज़्यादा आपको कंट्रोल कर रहे हैं, आपकी कोई खुद की डिसीजन नहीं है, खुद का कोई एक सेल्फ पॉइंट नहीं है, अगर आपने कई बार अगर डिसीजन ले भी लिया तो वो उस डिसीजन को बहुत ही डाउट करते हैं, कभी आपके डिसीजन को अप्रिशिएट नहीं करते हैं, ना ही कभी बढ़ने देते हैं। पूरी की पूरी तरह से डिपेंडेंसी आपकी जो होती है उनके ऊपर होती है। तो वो चीज़ आने मत दीजिए किसी को भी, अपने हाथ पे जो आपकी जो गाड़ी की चाबी है वो किसी को भी नहीं देनी है। अपने लाइफ की जो गाड़ी है वो आपको खुद ही ड्राइव करनी है, चाहे आपको आती हो या नहीं आती हो, आपको सीखना पड़ेगा। बार बार लगातार सेल्फ डाउट करने से बचे। हाँ, कुछ गलतियां होती हैं, वो गलतियों से हमें सीखना है, आगे बढ़ना है, सेल्फ हेल्प बुक पढ़नी है, ऐसे बुक्स पढ़ने हैं, बड़े बड़े लोगों की बातें सुननी है, समझनी है, ताकि आपको समझ में आएगा कि वो इंसान सच में आपको manipulate कर रहा था। और ये मैनिपुलेशन बहुत ही ज़्यादा आपको महंगी पड़ती है, इसकी आपकी बहुत ही ज़्यादा कीमत चुकानी पड़ती है। तो ये चीज़ आप बिल्कुल माइंड सेट कर लीजिए कि कोई इंसान आपको कंट्रोल बिल्कुल ना करे। एक दूसरे को रिस्पेक्ट करना, रिश्ते में रिस्पेक्ट करना, अपने ईगो को थोड़ा सा डाउन कर देना अच्छी बात होती है, लेकिन हर बार ये कॉस्ट आप ही चुका रही हैं या चुका रहे हैं तो प्लीज़ स्टॉप। यहाँ पर आप रुकिए। कोई इंसान इतना भी ज़्यादा कंट्रोलिंग नहीं होना चाहिए। आपकी पसंद नापसंद उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, अगर वो सच में आपके लिए सपोर्टिव है तो। सपोर्टिव दिखना और सपोर्टिव एक्चुअली होना, इन दोनों ही चीज़ों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो इन डिफरेंस को समझें, अपने आसपास के लोगों के इस ट्रैप से बचें, क्योंकि असल ज़िंदगी में भी वैम्प्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे निगेटिव लोग होते हैं, विलन भी होते हैं, जहाँ से हमें बचने की आवश्यकता है। अपने आप को बिल्कुल पॉजिटिव रखें, शांत रहें, कोई भी ऐसा गलत रिएक्शन ना दे, क्योंकि अगर आपका एक गलत रिएक्शन होगा वो सामने वाला उसी को हथियार बना बनाकर अपने आप को ही विक्टिम साबित करेगा। तो आपको विक्टिम भी प्ले नहीं करना है, खुद को कमजोर नहीं बनाना। और एक अलग से एक मैंने वीडियो बनाई है कि खुद को कमजोर आंकना बंद कर दें, सेल्फ डाउट ना रखें, अपने पे विश्वास रखें, ईश्वर पे विश्वास रखें और अपना कर्म करते जाएं। धन्यवाद।